सरकार ने भारत से Maldives से सैनिकों को वापस लेने का भी आग्रह किया है। सैनिकों की वापसी की समय सीमा भी तय की गई है। आयात में विविधता लाने के अलावा मीडिया रिपोर्टें आई हैं कि muizzu सरकार बीमा सेवाओं के संबंध में भी बड़े निर्णय लेने जा रही है। Maldives की सरकार Maldives राज्य के स्वामित्व वाली स्वास्थ्य बीमा सेवाओं के तहत अन्य देशों के अस्पतालों को भी लाने की मांग कर रही है। हालांकि विशेषज्ञों का कहना है कि Maldives सरकार आर्थिक रूप से बहुत लाभदायक नहीं हो सकती है। इस बीच muizzu पिछले हफ्ते चीन की पाँच दिवसीय यात्रा पर गए थे। अपनी यात्रा के तीसरे दिन muizzu ने बुधवार को Beijing में Xi के साथ एक बैठक की। चीन के राष्ट्रपति और Communist Party के नेता ने भारत के साथ हालिया संघर्ष के मद्देनजर Maldives के साथ खड़े होने का संकल्प लिया। लेकिन राजनयिक विशेषज्ञों को अब लगता है कि Maldives अब दोनों देशों के बीच संबंधों को लेकर विवाद के बीच भोजन और दवा के लिए भारत पर निर्भर रहने को तैयार नहीं है। विदेश मंत्रालय ने एक बयान में कहा, यह जरूरी है कि Maldives के लोगों को मानवीय सहायता प्रदान करने के लिए भारतीय एयरवेज का परिचालन जारी रहे और इस काम के माहौल को बनाए रखने के लिए दोनों पक्ष एक समाधान तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। बयान में कहा गया है, Maldives और भारत एक विशिष्ट दिन का चयन करने और आगे चर्चा करने के लिए सहमत हुए हैं। वायुसेना के कई विमानों को Maldives के बाहरी क्षेत्रों में दवाएं और राहत सामग्री पहुंचाने का काम सौंपा गया है। दूसरी ओर Beijing के करीबी माने जाने वाले muizzu ने हाल ही में चीन का दौरा किया। वह शनिवार को घर लौटा। शनिवार को एक संवाददाता सम्मेलन में बोलते हुए muizzu ने कहा, हम छोटे हो सकते हैं, हमने किसी को भी हमें आश्चर्यचकित नहीं होने दिया। यह तब था जब भारत Maldives विवाद ने एक नया आयाम लिया। इससे पहले नवंबर में Maldives के राष्ट्रपति चुने जाने के कुछ दिनों के भीतर muizzu ने भारत को चेतावनी दी थी, हम अपने देश की धरती से सभी विदेशी सैनिकों को वापस भेज देंगे। इस मामले में muizzu, हालांकि नाम से नहीं, स्पष्ट रूप से भारत को निशाना बनाया। भारतीय सेना हिंद महासागर द्वीप राज्य के विभिन्न महत्वपूर्ण प्रशासनिक और औद्योगिक क्षेत्रों की सुरक्षा के लिए जिम्मेदार थी। हालांकि चल रहे विवाद के बीच Maldives की सेना को हटाने के लिए गठबंधन करने और पूछने की दलील इस समय महत्वपूर्ण मानी जाती है। Maldives के तीन मंत्रियों, वर्तमान में निलंबित, द्वारा भारत और प्रधानमंत्री के खिलाफ बात करने के बाद Maldives की सरकार पहले ही लोगों के एक वर्ग की आलोचना के दायरे में आ गई है। नई दिल्ली Maldives की सेना द्वारा स्थानांतरित करने के अनुरोध के बाद एक बयान में अपनी स्थिति स्पष्ट की है। विदेश मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि भारत Maldives में स्थिति को बनाए रखने के लिए आपसी समाधान खोजने की कोशिश कर रहा है। अब अगर उस देश में आवश्यक वस्तुओं और दवाओं की कीमत बढ़ जाती है तो Maldives की सरकार को फिर से देशवासियों की आलोचना का सामना करना पड़ सकता है। muizzu सरकार की लोकप्रियता और कम हो सकती है। Maldives के तीन मंत्रियों और कई राजनेताओं ने भारत और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हालिया लक्षद्वीप यात्रा के बारे में अपमानजनक टिप्पणी की। सदन के अंदर और बाहर से विवाद और दबाव के बीच muizzu ने तीनों मंत्रियों को निलंबित कर दिया। दोनों देशों के बीच संबंध आसान नहीं रहे, लेकिन मालदीव सरकार इस बार भी उन आवश्यक दवाओं को अलग अलग देशों से लाने का फैसला कर सकती है। नतीजतन, विशेषज्ञों का मानना है कि muizzu सरकार भविष्य में वायुसेना के उन विमानों को हटाने के लिए भारत को एक संदेश भेजने का मार्ग प्रशस्त कर रही है। हालाँकि, कुछ विश्लेषकों का मानना है कि इस फैसले से देश में गुस्सा भड़क सकता है। मालदीव नाराज हो सकता है। भारत के साथ संघर्ष के बीच मालदीव में महत्वपूर्ण स्थानीय चुनावों में राष्ट्रपति muizzu की पीपल्स नेशनल कांग्रेस पीएनसी हार गई है। इस मौके पर भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह भी मौजूद थे। मल का मेयर चुना गया एडम अजीम। वह मालदीव डेमोक्रेटिक पार्टी एमडीपी के नेता हैं। इस समूह का नेतृत्व मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति इब्राहिम सोलेह कर रहे हैं। muizzu को हराने के बाद हाल ही में राष्ट्रपति की कुर्सी पर बैठाया गया था। मालदीव की सरकार ने भी भारत की छाया से बाहर आने के लिए नए फैसले लेने शुरू कर दिए हैं। मालदीव भारत के साथ विवाद में है। कई भारतीय पहले ही द्वीप राज्य के बहिष्कार का आह्वान कर चुके हैं। हालाँकि, मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुहम्मद बुहारी बहिष्कार से सहमत नहीं थे। वह सहमत भी नहीं है। इसके बजाय कुछ राजनयिकों का कहना है कि उन्होंने हाल ही में भारतीय सेना को अपने देश से हटाने पर भारत के साथ सीधा टकराव किया है। हालाँकि, विशेषज्ञों का मानना है कि उनके इस फैसले से muizzu सरकार को लाइटनिंग टाइट फस का घेरो पड़ना पड़ सकता है। यदि माल की कीमतें तेजी से बढ़ती हैं तो वह देशवासियों के साथ लोकप्रियता खो सकता है। मालदीव भोजन, चिकित्सा और चिकित्सा उपकरणों के लिए भारत पर बहुत अधिक निर्भर था। भारत ने मालदीव को टीके भी उपलब्ध कराए हैं। हालाँकि मालदीव किसी भी विशिष्ट देश से आयात रोकने का इरादा रखता है, फिर भी यह स्पष्ट नहीं है। हालाँकि, विशेषज्ञों के मुताबिक muizzu सरकार अप्रत्यक्ष रूप से भारत को निशाना बना रही है। muizzu खुद लंबे समय से सत्ता में थे, जिस स्थिति में एमडीपी नेता एडम चुने गए थे। उन्होंने पिछले साल राष्ट्रपति पद से इस्तीफा दे दिया था। एडम ने मेयर के रूप में चुनाव जीता। ऐशत हजीमा एडम के खिलाफ मेयर वोट में पीएनसी के लिए खड़े थे। एडम को उनसे 5000 अधिक वोट मिले। मालदीव की सरकार अब मालदीव को भोजन और दवा उपलब्ध कराने के लिए किसी विशेष देश पर भरोसा करने को तैयार नहीं है। मालदीव एक विशिष्ट देश के बजाय विभिन्न देशों से खाद्य पदार्थों और दवाओं के आयात का फैसला करने जा रहा है। मीडिया रिपोर्टों के अनुसार, मालदीव आयात उद्योग में विविधता लाने और किसी एक देश पर निर्भरता कम करने के लिए ऐसा निर्णय लेने जा रहा है। भारतीय नेटिजन्स ने मालदीव का बहिष्कार करने के लिए सोशल मीडिया का सहारा लिया है। एक एक करके भारतीयों ने अग्रिम बुकिंग के बाद मालदीव के लिए अपने होटल के टिकट रद्द कर दिए। यह प्रवृत्ति अभी तक नहीं रुकी है। राजनयिक विशेषज्ञों के अनुसार muizzu पार्टी के उम्मीदवार भारत के साथ गतिरोध के कारण चुनाव हार गए हैं। मोहम्मद मुइज़ुर की सरकार ने Maldives से भारतीय सैनिकों को हटाने पर नई दिल्ली के साथ चर्चा करने के लिए एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया। इसके लिए भारत भी सहमत है। Maldives सरकार के एक सूत्र के मुताबिक भारत को समिति की बारहवीं बैठक में 15 मार्च तक सैनिकों को वापस लेने को कहा गया है। muizzu के सचिवालय के एक शीर्ष अधिकारी अब्दुल्ला नजिम इब्राहिम ने उस देश के एक अखबार से कहा, भारतीय सैनिक Maldives में नहीं रह सकते। यह राष्ट्रपति मोहम्मद बुहारी और उनकी सरकार का निर्णय है। बैठक में muizzu ने Beijing को अपना पुराना दोस्त और करीबी सहयोगी बताया। विशेषज्ञों का कहना है कि muizzu ने चीन से घर लौटने के बाद एक के बाद एक साहसिक फैसले लेने शुरू कर दिए हैं। इस बीच muizzu भोजन और चिकित्सा के बारे में नए निर्णय लेने आया है। राजनयिक विशेषज्ञों का मानना है कि यदि Maldives सरकार दवाओं और खाद्य पदार्थों के आयात पर कोई नया निर्णय लेती है तो यह फिर से भारत के साथ प्रत्यक्ष शत्रुता का संकेत देगा। राजनयिक विशेषज्ञों के अनुसार एक देश के बजाय विभिन्न देशों से दवाओं और भोजन का आयात करने से लागत में वृद्धि होगी। इससे देश में आवश्यक वस्तुओं की कीमतें।